वेलकम फ्रेंड्स, मैं अपने rebackknowledge चैनल पर पुनः आपका स्वागत करता हूँ। दोस्तों आज हम देखने वाले हैं M S C zoology first semester के पिछले ईयर्स जो दो, 2020 के जो questions paper है वो आज देखने वाले हैं। तो सबसे पहला यहाँ क्वेश्चन नंबर वन बोल रहा है, यहाँ सेक्शन फोर सेक्शन में बटे होते हैं, section one, section A, section B, section C and section D. इसमें आपको पूरे क्वेश्चंस को सॉल्व करना अनिवार्य होता है। क्वेश्चन नंबर वन देखेंगे कि लिखा हुआ है attempt any ten questions, each question carrier own marks. ये एक नंबर के क्वेश्चंस हैं, यहाँ पर दस क्वेश्चन दिए हुए हैं, उन सभी को आपको सॉल्व करना है। फर्स्ट नंबर दिया हुआ है the term evolution was first use by. इसका मतलब होता है कि जो टर्म इवोल्यूशंस है उसको सबसे पहला उपयोग कौन किया था, उसको किसने दिया था, इसको आपको बताना है। सेकेंड नंबर यहाँ दिया हुआ है the origin of species by Charles Darwin was published in. तो जो ओरिजिन ऑफ स्पीसीज है, उन्होंने जो चार्ल्स डार्विन वैज्ञानिक थे वो कौन से सन में इसको दिए थे, वही आपको बताना है। थर्ड नंबर दिया हुआ है फादर ऑफ मॉडर्न प्लांटोलॉजी, जो प्लांटोलॉजी था उनके फादर कौन थे, मतलब जनक कौन थे। फोर्थ नंबर दिया हुआ है the Paleozoic, Mesozoic and Cenozoic eras are divided into bracket and they are further divided into, कितने भागों में इसको बांटा गया है वो बताना है। पांचवा नंबर बता रहा है the book the descent of man was published by, जो द डिसेंट ऑफ मैन जो बुक थी, बुक था वो कितने सन में पब्लिश्ड हुआ है वो बताना है। सिक्स नंबर यहाँ बता रहा है Darwin Wallace theory of nature selection was published in, तो जो डार्विन वेलास थ्योरी था वो कितने सन में दिया हुआ था ये बताना है आपको। नंबर के क्वेश्चन में सेवन नंबर बोला गया है the branch of science which deal with hereditary molecular difference specially DNA sequence is called. जो डीएनए सीक्वेंस है उसको जो डिफरेंस है, मोलिकुलर डिफरेंस है वो कौन से थ्योरी में आता है। यहाँ पर मोलिकुलर फिलोजेनी दिया हुआ है, ओनली फिलोजेनी दिया हुआ है, मोलिकु-, जो मोलिकुलर होता है मोलिकुलर फेलो जेनेटिक्स दिया हुआ है, मोलिकुलर सिस्टमेटिक दिया हुआ है। ये आपको बताना है कि इसमें कौन सा होगा। एट नंबर के क्वेश्चन में दिया है कि nucleotide sequence within a gene that is remove by RNA splicing during maturation of final RNA product is called दिया हुआ है। तो ये बता रहा है कि जो आरएनए है वो आरएनए से जो जीन होता है वो किस प्रकार से अपना स्थान को छोड़कर रिमूव हो जाता है वो बताना है। तो वो जो रिमूव होने की घटना होती है वो क्या कहलाता है ये बताना है आपको। नौवें नंबर के क्वेश्चन में बता रहा है कि फिलोजेनेटिक ट्री इज, जो फिलोजेनेटिक ट्री है वो क्या है वो उसको बताना है। यहाँ पर फोर ऑप्शन दिए गए हैं ए बी सी डी करके, वो उसमें से आपको चूज करना है। और टेन नंबर बता रहा है इमाइल जो कैंडल एंड लिन्यूस पॉलिंग प्रपोज्ड, वो किसने दिया था वो आपको बताना है कि किसके अंतर्गत वो आता है। तो जो इमाइल जुकर कैंड, जो जुकर कैंडल वैज्ञानिक था वो कौन से, इसमें से जितने फोर थ्योरी दिए गए हैं बी सी डी ओ कौन वैज्ञानिक, ये जो वैज्ञानिक थे वो किस, कौन, किसको दिए थे इन फोर ऑप्शन में से। इलेवेंथ नंबर दिखा रहा है, बोल रहा है कि Tom Roderick coined the term, जो टॉम रॉड्रिक थे वो कौन सा टर्म को दिए थे ये बताना है। और ट्वेल्व नंबर दिया हुआ है the unicellular organism which lack membrane bounded nucleus mitochondria is called, जो यूनियर यून, यूनिसेलर ऑर्गेनिज्म थे वो जो केंद्रक था, केंद्रक के चारों ओर जो मेम्ब्रेन पाए जाते हैं वो माइटोकॉन्ड्रिया किस एरिया में होता है। अब सेक्शन बी के तहत देखते हैं कि सेक्शन बी में क्या हो बोलता है। तो नोट लिख के बोल रहा है कि अटेम्प्ट एनी फाइव क्वेश्चंस, यानी आपको पाँच क्वेश्चंस के आंसर देना है। ईच क्वेश्चंस के लिए टू मार्क्स, ये दो नंबर के क्वेश्चन है। वर्ड लिमिट पच्चीस से तीस शब्द में आपको इसको बताना है। दो नंबर के क्वेश्चन थे उसमें सबसे पहला क्वेश्चन दिया हुआ है राइट अबाउट इवोल्यूशनरी ट्री। तो इवोल्यूशनरी ट्री होता क्या है उसके बारे में आपको पच्चीस से तीस शब्द के रूप में आपको बताना है। सेकंड नंबर बोल रहा है write role of isolation in evolutions, तो आइसोलेशंस इन इवोल्यूशंस के बारे में आपको बताना है। फिर एक्सप्लेन करना है डाइवर्जेंट इवोल्यूशंस को क्या होता है। फिर इंपॉर्टेंस ऑफ प्लाज्मिड के बारे में बताना है क्या होता है। फिर बोल रहा है what is fossilized cell, explain उसको, जो फॉसिलाइज्ड सेल थे उसको एक्सप्लेन करना है। फिर बोल रहा है कि जीन डुप्लीकेशंस को भी आप एक्सप्लेन कीजिए। सेवन नंबर बोल रहा है difference between eukaryotic and prokaryotic cell, मतलब उसके बारे में भी डिफरेंस आपको बताना है कि क्या होता है। सेक्शन सी के अंतर्गत बता रहे हैं attempt any five questions in two hundred fifty words, each questions carrier four marks. इस चार नंबर के क्वेश्चन से आपको ढाई सौ वर्ड्स में बताने हैं। और तो फोर मार्क्स के लिए क्वेश्चन नंबर वन है explain evolutions of eukaryotic cell from prokaryotic cell. तो यूकैरियोटिक कोशिका और प्रोकैरियोटिक कोशिका के बारे में आपको एक्सप्लेन करना है, कम से कम ढाई सौ शब्द के होने चाहिए। नंबर टू बता रहा है कि एक्सप्लेन मोलिकुलर बायोलॉजी, तो एक्सप्लेन मोलिकुलर बायोलॉजी के बारे में आपको बताना है। थर्ड नंबर बता रहा है write about the concept of speciation in bacteria, तो बैक्टीरिया का जो क्रमांगत है स्पेशिएशन है उसके बारे में आपको बताना है ढाई सौ वर्ड में। फोर्थ नंबर बता रहा है write about difference type of biodiversity, तो बायोडाइवर्सिटी के बारे में आपको लिखना है ढाई सौ वर्ड। फाइव नंबर बता रहा है write the causes of ex extinctions, तो एक्सटिंक्शंस के जो काउज होता है, कारण होता है, उसको आपको बताना है। सिक्स नंबर बता रहा है एक्सप्लेन मॉलिकुलर ड्राइव्स, तो जो मॉलिकुलर ड्राइव है उसके बारे में आपको एक्सप्लेन करना है। सेवन नंबर बता रहा है एक्सप्लेन जो purification of sixteen S R N A genes, तो इसके बारे में भी बताना है। इसी में फोर्थ नंबर बता रहा है सेक्शन डी के अंतर्गत जो टेन मार्क्स के लिए हैं और कोई तीन क्वेश्चन सॉल्व करना है इसमें। तो फाइव जो फाइव हंड्रेड वर्ड में इसको एक्सप्लेन करना है। तो एक्सप्लेन नंबर सबसे वन बता रहा है कि एक्सप्लेन द स्पेशिएशन, तो बोल रहा है कि स्पेशिएशन होता क्या है उसको आप एक्सप्लेन कीजिए, कम से कम 500 शब्द में होना चाहिए। नंबर टू बता रहा है explain molecular clock. Explain molecular clock को आपको बताना है कि मॉलिकुलर क्लॉक एक्चुअली में होता क्या है। थर्ड नंबर बता रहा है write about genomic island in DNA transfer. तो जो जीनोमिक आइसलैंड है उनके बारे में आपको लगभग 500 शब्द में बताना है। ये टेन टेन मार्क्स के थे और यदि एग्ज़ाम में पास होना है तो ये टेन टेन मार्क्स करके अगर तीनों बना दिए तो आप तीस नंबर आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थे 2020 के कुछ क्वेश्चन पेपर। अच्छा लगा तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करें।